NarendraGambhire, Mumbai, Maharashtra. इनका सवाल ऐसा है कि पारसी लोगों में बहुत नज़दीक के रिश्तों में शादियां होती हैं, तो उसके उनके साइकोलॉजी पर क्या परिणाम होते हैं इतने नज़दीक के रिश्तों में शादियां होने के कारण। आपने स्पेसिफिकली साइकोलॉजी के क्षेत्र का सवाल पूछा है, यानी क्या साइकोलॉजिकल परिणाम होते हैं। नज़दीक के रिश्तों में जब शादियां होती है तो उस फिजिकल परिणाम भी बहुत महत्व के होते हैं, इसलिए मैं उससे शुरुआत करूंगा। नज़दीक के रिश्तों में अगर शादियां होती है, और हमारे समाज में अलग-अलग परंपराएं हैं, जैसे कि हिंदुओं में परंपरा है कि मामा के लड़की के साथ में शादी होना, कुछ जातियों में ये परंपरा है कि मामा के लड़की के साथ में नहीं, सगे मामा के साथ में शादी होना, ये भी परंपरा भारत में है। मुस्लिमों में ये परंपरा है कि चचेरे बहन के साथ में शादी होना। तो ये अलग-अलग परंपराएं हैं समाज में, बहुत नज़दीक के रिलेशन में शादियां होती हैं। इसके दो पहलू हैं, पहले हम फिजिकल पहलू देखेंगे। जब नज़दीक में शादियां होती है, नज़दीक के रिश्तों में शादियां होती है, तो उनके डीएनए में काफ़ी समानता होती है। जो हेरिडिटरी बीमारियां होती हैं, तो हेरिडिटरी में आसपास जो बहुत नज़दीक लोग होते हैं, नज़दीक के रिश्ते में होते हैं, उनके जीन्स में हेरिडिटरी बीमारियां होने की गुंजाइश बहुत बढ़ जाती है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और इसलिए जो हेरिडिटरी संबंधित बीमारियां हैं उनका प्रमाण बहुत बढ़ जाता है। सबसे बड़ा ऑब्जेक्शन इस क्षेत्र में नज़दीक की शादियों के लिए होता है, वो ये होता है। अब चचेरी बहन से शादी, ये भी उतना ही ऑब्जेक्शनेबल है जितना मामा के लड़की के साथ में शादी या फिर सगे मामा के साथ में शादी, उतना ही ऑब्जेक्शनेबल है, क्योंकि हेरिडिटरी बीमारियां बढ़ जाती हैं। इन हेरिडिटरी बीमारियों में हमारे ब्रेन से रिलेटेड कुछ बीमारियां हैं, कुछ साइकेट्रिक बीमारियां हैं, उनका भी प्रमाण बढ़ जाता है। और जिन जातियों में या फिर जिन धर्मों में ये बहुत नज़दीक के रिलेशन में शादियां करने की प्रथा है, उनमें ये दिखाई दिया। उनमें एक पारसी समाज है, लिमिटेड समाज है, इसलिए लिमिटेड लोगों में शादियां होते रहती है। उसके पीछे के कारण भी ऐसे हैं कि बहुत ही लिमिटेड समाज होने के कारण, जैसा मुंबई में है, तो मुंबई के लोग देखेंगे कि बाकी तो पूरे महाराष्ट्र में देखे जाए तो पारसियों की संख्या बहुत कम है, मुंबई में थोड़ी बहुत, पुणे में है, नागपुर में तो बहुत ही कम होंगे। तो शादी हो तो बम्बई के मुंबई में हो तो ज़्यादा अच्छा है। तो लिमिटेड होने के कारण में नज़दीक के रिश्तेदारों में ही फिर शादियाँ पनपती है, बनती है। तो उसमें से ये फिजिकल जो प्रॉब्लम है वो मैं मैंने आपके सामने रखा कि वो आज के ज़माने में एडवाइजेबल नहीं माना जाता है, इसलिए अंतर्जातीय विवाह ज़्यादा फिजिकली एनकरेज किए जाते हैं। उसमें मानसिक यानी ये जो हेरिडिटरी बीमारियां होती है उसका प्रमाण कम होने की गुंजाइश होती है, और अलग-अलग जीन्स अगर साथ में आते हैं तो ज़्यादा गुंजाइश बढ़ती है और ज़्यादा तंदुरुस्त होने की और ज़्यादा बाकी क्षमताएं प्राप्त करने की वगैरह वगैरह, इसलिए उनको एनकरेज भी किया जाता है। ये हो गया फिजिकल हिस्सा। साइकोलॉजिकल क्या होता है? साइकोलॉजिकल हिस्सा तो भलता विचित्र है। नज़दीक के लोगों में शादियां क्यों की जाती है, उसके पीछे के अलग कारण है। सुरक्षा सबसे महत्व का कारण सुरक्षा, दूसरा कारण है संपत्ति। चचेरे बहन के साथ में शादी होती है, नज़दीक के रिश्तेदारों में शादी होती है तो संपत्ति बाहर न जाए, उसके पीछे का एक उद्देश्य हो सकता है। हमारे आसपास के ही लोगों में संपत्ति बची रहे। दूसरा होता है सुरक्षा। माँ सोचती है कि भाई की लड़की है, ममेरी बहन के साथ में शादी, मैं इसको बचपन से देखती हूँ तो ये मेरे घर में बहू अच्छी रहेगी, उसकी मैं बुआ हूँ, मेरे साथ में वो अच्छा बर्ताव करेगी। पिताजी को लगता है, माताजी को भी लगता है कि बहन के घर ही, यानी पिताजी के बहन के घर ही जा रही है, बचपन से उसको देखते आई है, प्यार करते आई है, तो उसको बहू जैसा ट्रीट नहीं करेगी, अपने बेटी जैसा ट्रीट करेगी। ये एक सुरक्षा की भावना भी इसके पीछे होती है। संपत्ति का, संपत्ति की सुरक्षा और सुरक्षा की भावना, ये दोनों के कारण इन शादियों को एनकरेज किया जाता है। कई जातियों में, जातियों में डाउरी की बहुत बड़ी समस्या होती है। नज़दीक के रिश्तेदारों में अगर शादियां करते हैं तो डाउरी की ये समस्या इजीली हैंडल की जा सकती है। फिर उसमें ये भी प्रकार होता है कि एक घर की लड़की दूसरे के घर में देना, उस घर की लड़की अपने घर में लाना, इसको साटा लोटा वगैरह अलग-अलग शब्दों का उपयोग किया जाता है। इस ढंग की भी शादियां होती है। लेकिन इसमें साइकोलॉजिकल दिक्कतें, जैसे सुरक्षा मिलने की गुंजाइश बढ़ जाती है ऐसा लगता है, तो बाकी भी साइकोलॉजिकल दिक्कतें बढ़ती हैं। अभी मैरिज काउंसलिंग के जो कई केसेस मेरे पास आते हैं, उनमें से कुछ केसेस में ये ध्यान में आया कि बहुत नज़दीक के रिश्तेदार के साथ में शादी हुई है।
यानी माँ के सगे भाई के साथ शादी हुई, तो इस लड़की को कोई मायका ही नहीं है। माँ के सगे भाई के साथ शादी हुई तो मायका नाम की कोई चीज बची नहीं ना, क्योंकि पति की जो माँ है वो एक तरफ ग्रैंड मदर भी है, माँ की माँ, और दूसरी तरफ सास भी है। माँ उसका मायका नहीं है, माँ उसके पति की बहन है। सेम ममेरी भाई में चचेरी इनमें हो जाता है। तो उनको जो मायके से प्रोटेक्शन मिल सकता है बाकी चीज, बाकी जगहों में, ये यहाँ नहीं मिलेगा, उनको सुरक्षा प्रदान नहीं होगी, वो अलग ढंग से सोच भी नहीं सकेगी। बाकी लड़की को अगर ऐसा लगा कि मैं ससुराल में नहीं टिक पा रही हूँ, ससुराल का वातावरण मेरे लिए पोषक नहीं है, या फिर इस पति के साथ में मुझे नहीं रहना है, तो कम से कम उसको ये लगता है, साइकोलॉजिकल लगता है कि मेरे माता-पिता मेरे पीछे खड़े रहेंगे, या वो भी संभव नहीं होता है। तो अलग-अलग ढंग की अलग-अलग दिक्कतें निर्माण होती है। हर व्यवस्था में कुछ दोष होता है, कुछ फायदे की बातें होती है, कुछ समस्याएँ होती है, उस ढंग से यहाँ भी ये समस्याएँ होती है। लेकिन एडवाइजेबल ये है कि बहुत नज़दीक के रिश्तेदारों में शादियाँ न करे तो ज़्यादा अच्छा है, फिजिकली भी और साइकोलॉजिकली भी। यानी रिलेशन अगर किसी कारणवश तोड़ने की आवश्यकता गिरे तो वो रिलेशन थोड़ा आसानी से तोड़ सके, उसमें बहुत कॉम्प्लिकेशन ना बढ़े। अगर दूर के रिश्तेदार है या फिर रिश्तेदार है ही नहीं, केवल शादी के कारण अभी दो फैमिली के रिश्ते बने हैं, तो वहाँ शायद कल जाकर ऐसी कोई दिक्कतें निर्माण हो तो वो रिलेशन तोड़ना या ख़त्म करना ज़्यादा इजी होता है। जबकि नज़दीक के रिलेशंस में ये बहुत दिक्कत हो जाती है, क्योंकि फिर इस घर की लड़की उस घर में है, ये लड़के ने उस लड़की को नकार दिया तो फिर अपने उस लड़की घर के लड़की को भी नकारा जाएगा, यानी इसके बहन को फिर तकलीफ होगी। वो अलग-अलग ढंग से रिश्ता तो होता ही है, तो इस कारण भी तकलीफें बढ़ सकती है। तो ये इसमें हमारे समाज में जो हम देखते हैं उसमें ये दिक्कतें हैं, लेकिन फिजिकली नज़दीक के रिश्तेदारों में शादियां नहीं करनी चाहिए। कम से कम जहां जीन्स बहुत कॉमन हो सकते हैं वहां नहीं करनी चाहिए। यानी कहने का मतलब ऐसा है, केवल रिश्ता महत्व का नहीं है, जहाँ जीन्स कम से कम होने चाहिए। मैं एक बहुत फेमस शादी जानता हूँ, दो भाई बहन ने शादी की, मुकुंदराव किर्लोस्कर और शांताबाई किर्लोस्कर। मेरे संपादक रह चुके, महाराष्ट्र के बहुत ख्याति प्राप्त संपादक रहे हैं, लेकिन इनके जीन्स में कोई दिक्कत का सवाल नहीं था, क्योंकि ये थे सौतेले भाई बहन। मुकुंदराव जी के पिताजी से ये पैदा हुए, इनकी माँ जाने के बाद में उनके पिताजी ने दूसरी शादी की, लेकिन जो दूसरी शादी जिस बीबी के साथ में की वो दूसरी शादी की बेटी नहीं है, वो पहले उसने शादी की थी उसके माँ ने, उनसे ये बच्ची प्राप्त हुई। अभी उन्होंने बाद में शादी की, इसलिए वो सौतेली बहन बनी, लेकिन दोनों के जीन्स में कोई कॉमन चीज नहीं है। सौतेली माँ है कि नहीं, उसकी माँ है, सौतेली बहन है कि नहीं है, लेकिन जीन्स में कोई कॉमन चीज नहीं है। तो इन शादियों में फिजिकल कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये केवल रिश्ते से रिश्ते हैं, इसमें जीन्स के कोई रिश्ते नहीं है। तो ये इसमें देखा जाता है। तो जीन्स जहाँ कॉमन ज़्यादा हो सकते हैं, ऐसी शादियाँ न होना ज़्यादा अच्छा माना जाता है आज के ज़माने में। उस तरफ हमने ध्यान देना चाहिए, क्योंकि हेरिडिटरी बीमारियों का प्रमाण बहुत बढ़ता है, ये फैक्ट है। बढ़ने की कम से कम बहुत गुंजाइश होती है, ये फैक्ट है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube चैनल Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।